गुड मॉर्निंग, नमस्कार छात्र छात्राओं। कल हमने एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक डिस्कस किया था बीएससी प्रथम वर्ष के प्रथम सेमेस्टर के छात्र छात्राओं के लिए। physics यूनिट टू से हम डिस्कस कर रहे थे inertial and non inertial frame of reference, जिसमें हमने कल चर्चा की थी कि inertial फ्रेम अर्थात निर्देश फ्रेम जो कि जड़त्वीय है उसके बारे में, उसके विभिन्न बिंदुओं के बारे में। अब आज हम चर्चा करेंगे कि जो inertial frame of reference होते हैं उनके लिए क्या नेसेसरी एंड Sufficient Conditions होती है। मैं doctor Novalkishor Lohani, department of physics, MBPG college, Haldwani, Nainital. कल हमने जाना था कि Inertial Frames of Reference जो हैं उनको हम कहते हैं, यदि दो फ्रेम हैं, अब हल्का सा रिवाइज कर रहे हैं, दो फ्रेम मतलब मान लीजिए किसी इवेंट के हम एनालिसिस कर रहे हैं और उस इवेंट के एनालिसिस दो लोग कर रहे हैं या दो रेफरेंस फ्रेम कर रहे हैं, तो उन रेफरेंस फ्रेम को आपस में inertial कहा जाएगा, यानी निर्देश फ्रेम को जड़त्वीय कहा जाएगा। कब? जब both are at rest with respect to each other, दोनों एक दूसरे के रेस्पेक्ट में रुके हुए होंगे, या both are in uniform motion with respect to each other, दोनों एक दूसरे के रेस्पेक्ट में यूनिफॉर्म motion में होंगे, या हम ये कह सकते हैं कि there is no acceleration with respect to each other, एक दूसरे के रेस्पेक्ट में कोई एसेलरेशन नहीं है। या एक और बात कह सकते हैं कि both are observing the same acceleration of a particle, दोनों ही फ्रेम एक पार्टिकल का एसेलरेशन सेम महसूस कर रहे हैं। Both are observing same force in a particle, किसी पार्टिकल पर यदि दो फ्रेम फोर्स प्राप्त कर रहे हैं तो वो बिल्कुल सेम प्राप्त कर रहे हैं। और ऐसे कंडीशन में जब दो फ्रेम से किसी इवेंट के एनालिसिस करने में किसी प्रकार का कोई सूडो फोर्स काम नहीं कर रहा है, सूडो फोर्स मतलब छद्म बल, किसी प्रकार का कोई छद्म बल काम नहीं कर रहा है, तो ऐसी कंडीशन में रेफरेंस फ्रेम inertial फ्रेम कहलाते हैं। इसी बात को रिपीट करते हुए समझते हैं, कल की हल्की सी एक रिकैप देते हुए आपको समझाते हैं कि कल हमने बताया था कि मान लीजिए कि ये कोई पार्टिकल है P, इस पार्टिकल P का आप अध्ययन करना चाह रहे हैं किसी पॉइंट O से, आपने तीन म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन एज्यूम कर ली हैं और ये set of three mutually perpendicular direction with origin is known as frame of reference. तो जो रेड कलर की तीन एक्सेस दिख रहे हैं और एक ओ ओरिजिन बिंदु दिख रहा है जहां पर ये तीनों आपस में इंटरसेक्ट हो रहे हैं, इसी को बोलते हैं रेफरेंस फ्रेम। तो ये Frame of Reference अगर किसी पार्टिकल P को ऑब्जर्व कर रहा है तो कैसे ऑब्जर्व करता है? सबसे पहले हम P की पोजीशन को लोकेट करते हैं। फ्रेम के हिसाब से पार्टिकल P कौन सी पोजीशन पर है, ये मान लीजिए x y z position पर है, तो इसका पोजीशन वेक्टर निरूपित किया जाएगा r is equal to X I plus Y J plus Z K.
अब मान लीजिए कि दो रेफरेंस फ्रेम हैं, एक आप हैं, आप किसी ग्राउंड पर खड़े हैं, आप ओ ओरिजिन अपने आप को मान लीजिए और आप अपने आप से तीन एक्सेस कंसीडर कर लीजिए, X axis, Y axis, Z axis, जो कि आपस में परपेंडिकुलर हैं। थोड़ी देर के लिए समझ सकते हैं कि किसी कमरे के एक कोने में आप खड़े हो जाइए, वहाँ से कमरे की जो तीन भुजाएँ इंटरसेप्ट कर रही हैं उनको आप X axis, Y axis, Z axis के रूप में निरूपित कर सकते हैं। अब ठीक मान लीजिए कोई आपका मित्र है या कोई आपका दूसरा दोस्त है जो किसी दूसरे कोने पर खड़ा है और उसने भी अपनी तीन एक्सेस मान रखी हैं, X dash, Y dash, Z dash, तो वो दूसरा रेफरेंस फ्रेम कहलाएगा। वो एक अलग रेफरेंस फ्रेम है, आप एक अलग रेफरेंस फ्रेम हैं। और ऐसी कंडीशन में आप किसी पार्टिकल पी को अगर ऑब्जर्व कर रहे हैं तो आपके हिसाब से कोऑर्डिनेट एक्स वाई जेड, उसके हिसाब से coordinate X dash, Y dash, Z dash है। अगर आपके हिसाब से पोजीशन वेक्टर ड्रॉ करेंगे तो ये पोजीशन वेक्टर आपके हिसाब से ड्रॉ होगा, और अगर आपके मित्र के हिसाब से पोजीशन वेक्टर ड्रॉ करेंगे तो उसके लिए पार्टिकल पी का पोजीशन वेक्टर ग्रीन लाइन से ड्रॉ हो रहा है। अब आपके लिए अगर पोजीशन वेक्टर निकालेंगे तो आपके लिए होगा X I plus Y J plus Z K, और आपके मित्र के लिए पोजीशन वेक्टर हो जाएगा R dash is equal to X dash plus Y dash plus Z dash K, क्योंकि उसके लिए उसके कोऑर्डिनेट फ्रेम में पार्टिकल की position X dash, Y dash, Z dash है। ऐसी स्थिति में अगर हम एक triangle law of vector addition की बात करें कि ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन और उसको यूज करें ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर एडिशन को, तो आपको मालूम है कि पोजीशन वेक्टर एक वेक्टर है। अगर फ्रेम ओ से पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर ड्रॉ किया जा रहा है तो वो होगा आर, अगर फ्रेम ओ डैश से पार्टिकल का पोजीशन वेक्टर ड्रॉ करेंगे तो वो होगा आर डैश। दोनों स्थिति में हमने पोजीशन वेक्टर ड्रॉ कर लिया है। अब हम बात कर रहे हैं ट्रायंगल लॉ की। ट्रायंगल लॉ किसके लिए लगाना है, जैसा मेंशन किया गया है ऊपर कि ओ पी ओ डैश पर ट्रायंगल लॉ लगाना है। अब ओ पी ओ डैश पर ट्रायंगल लॉ कैसे लग रहा है, आप देख रहे हैं कि ओ ओ वेक्टर, ओ और O dash vector, red colour की जो लाइन एक्स एक्सिस है पहले फ्रेम की वो, और ओ डैश पी जो दूसरे फ्रेम में पार्टिकल की पोजीशन है, और एक ओ पी जो लाइन है, ये तीन वेक्टर हैं। इन तीन वेक्टरों में अगर ट्रायंगल लॉ लगाएँगे तो ओ ओ डैश वेक्टर और ओ डैश पी वेक्टर, यानी ये दो वेक्टर का रिजल्टेंट ओ पी वेक्टर होगा, जैसा कि हम यहाँ पर दिखा रहे हैं कि ओ पी वेक्टर जो होगा वो O O dash plus O dash P होगा। तो अब अगर triangle law of vector addition के हिसाब से चलें तो जो पोजीशन वेक्टर पहले फ्रेम के हिसाब से है वो पोजीशन वेक्टर दोनों फ्रेम के एक्स एक्सिस ओ और ओ डैश वेक्टर और दूसरे फ्रेम में पार्टिकल के आर डैश वेक्टर का सम होगा, क्योंकि ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन चल रहा है तो ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन के हिसाब से ओ ओ डैश और ओ डैश पी दो भुजाएँ ट्रायंगल की सेम ओरिएंटेशन में घूम रही है, एंटी क्लॉकवाइज घूम रही है, जबकि जो आर ओ पी लाइन है, ओ पी वेक्टर है, वो अपोजिट डायरेक्शन में एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूम रहा है। तो देखेंगे O O dash, O dash P anti clockwise है, जबकि ओ पी क्लॉकवाइज है। तो रूल होता है ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन का, जिसमें हम कहते हैं कि R vector is equal to O O dash plus R dash होगा। अब इसको ऐसे भी समझ लेते हैं कि नीचे जो पिक्चर है उस पिक्चर में से मैंने ट्रायंगल को हल्के से ऊपर उठा दिया। आपको मालूम है कि वेक्टरों की एक प्रॉपर्टी होती है कि वेक्टरों को पैरेलल ही खिसकाया जा सकता है। यदि किसी वेक्टर को पैरेलल डायरेक्शन में खिसकाएँगे तो उसके मैग्नीट्यूड में, उसके डायरेक्शन में कोई चेंज नहीं होता है, यानी पैरेलल शिफ्टिंग में वेक्टर्स सेम बिहेवियर करते हैं। तो आप देख रहे होंगे कि मैंने नीचे वाले फ्रेम से धीरे से एक ट्रायंगल को ऊपर निकाल लिया है, जैसा कि आपने अभी देखा। अब ये O O dash, O dash P और ओ पी पर हम vector law of triangle addition लगा रहे हैं, triangle law of vector addition लगा रहे हैं। तो इस पर अगर ट्रायंगल ऑफ वेक्टर एडिशन लगाएँगे तो आर वेक्टर जो होगा वो O O dash plus R dash vector होगा। अब हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि उस पिक्चर को आपने फ्रेम में रखा है, कौन से पिक्चर को, जिसे अभी आपने देखा। इस पिक्चर को अब हम ये ऊपर वाले पिक्चर को फोकस करेंगे। जब हम ऊपर वाली पिक्चर को फोकस करेंगे तो हम देखेंगे कि पहले फ्रेम से पार्टिकल P की पोजीशन आर वेक्टर, दूसरे फ्रेम से पार्टिकल P की पोजीशन आर डैश वेक्टर और O O डैश तीन वेक्टर का एक ट्रायंगल लॉ बन रहा है, जिसमें क्लियर हो रहा है कि जो आर वेक्टर है, पोजीशन वेक्टर आर, वो O O dash vector plus R dash vector, यानी कि जो ये वेक्टर है ओ डैश पी, इसके सम के बराबर होगा। और इसी को बोलते हैं हम पोजीशन ट्रांसफॉर्म इक्वेशन, आगे जाके जो गैलीलियन ट्रांसफॉर्म बनाएँगी। तो ये जो पोजीशन ट्रांसफॉर्म वेक्टर है, अगर इसको एक इक्वेशन मान लिया जाए और एक इक्वेशन को मैथमेटिक्स के आधार पर अगर डिफ्रेंशिएट कर दिया जाए तो डिफरेंशियल ऑपरेटर लगा दिया है, यानी differentiate equation one with respect to time. Time के रेस्पेक्ट में अगर हम इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे तो d R by d T, d by d T of O O dash plus d R dash, यहाँ पर एक त्रुटि हुई है, ये आर डैश होगा, आर डबल डैश नहीं होगा, d R dash upon d T के बराबर होगा। यानी कि इस इक्वेशन पर हमने डिफ्रेंशिएशन किया है, ये त्रुटिवश डबल डैश लगा हुआ है, इसको आप इग्नोर करें, यहाँ पर केवल सिंगल डैश ही है। तो d R by d T is equal to d by d T of O O dash plus d by d T of R dash. इस डिफ्रेंशिएशन में आपको मैथमेटिक्स में पता है, आपने क्लास इलेवेंथ की physics में पढ़ा है कि पोजीशन वेक्टर का टाइम डेरिवेटिव वेलोसिटी होता है। तो पोजीशन वेक्टर का टाइम डेरिवेटिव जब वेलोसिटी कहलाता है तो ऐसी कंडीशन में हम velocity of particle P with respect to O frame, velocity of particle P with respect to O dash frame, और एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है velocity of O dash frame with respect to O। अब इसको ऐसे समझिए कि आप और आपका मित्र किसी ग्राउंड में हैं, एक बड़े से फील्ड में आप और आपसे कुछ दूरी पर आपका मित्र खड़ा है और आसमान में किसी उड़ती हुई चिड़िया को आप लोग देख रहे हैं। तो P कहलाएगा वो बर्ड जिसको आप देख रहे हैं, ओ डैश आपका मित्र है, O आप हैं। अब ऐसा हो सकता है कि आप दोनों आपस में रुके हुए हों और ऐसा भी हो सकता है कि आप रेस्ट पर हों लेकिन आपका दोस्त मूव कर रहा हो एक्स एक्सिस में या वाई एक्सिस में या जेड एक्सिस में। अभी हम यहाँ एज्यूम करते हैं कि आपका दोस्त मूव कर रहा है और बर्ड जिसको आप देख रहे हैं वो भी मूव कर रही है। तो जो वेलोसिटी ट्रांसफॉर्म इक्वेशन है वो कहती है कि velocity of particle with respect to O is equal to velocity of frame O dash with respect to O plus velocity of particle with respect to frame O dash. अर्थात चिड़िया की वेलोसिटी आपके दोस्त के हिसाब से जो होगी उसमें आपके हिसाब से आपके दोस्त की वेलोसिटी को अगर ऐड कर देंगे तो वेलोसिटी टोटल निकल जाएगी। इस पूरे ट्रांसफॉर्म इक्वेशन को वेलोसिटी ट्रांसफॉर्म इक्वेशन कहते हैं। अब ये बड़ी ही इंपॉर्टेंट इक्वेशन है। ये इक्वेशन आपको बता रही है कि velocity of particle with respect to O वह नहीं होगा जो velocity of particle with respect to O dash होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं ये दोनों क्वांटिटी आपस में बराबर नहीं है। यानी आपके मित्र इसके हिसाब से जो वेलोसिटी ऑफ पार्टिकल है वो आपके हिसाब से जो बर्ड की वेलोसिटी है वो नहीं आ रही है। क्यों? क्योंकि आपके दोस्त की वेलोसिटी का एडिशन भी हो रहा है। इसको वेलोसिटी ट्रांसफॉर्म बोलते हैं। अब वेलोसिटी ट्रांसफॉर्म को अगर एक बार दोबारा पुनः हम टाइम डेरिवेटिव निकाल लें, यानी टाइम के साथ डिफ्रेंशिएट कर दें, तो टाइम के साथ डिफ्रेंशिएट करने पर हमें दिखेगा कि d by d t of P P O is equal to d by d t of V O dash O plus d by d t of V P O dash, यानी इक्वेशन थ्री को हमने टाइम के साथ डेरिवेट किया है। जब टाइम डेरिवेटिव ऑफ वेलोसिटी की बात करते हैं तो सभी को पता है कि time derivative of velocity acceleration कहलाता है। अब यहां से क्या समझ में आया? यहां से यह समझ में आया कि जो acceleration of particle P with respect to O frame होगा वो acceleration of particle with respect to O dash frame में acceleration of O dash frame with respect to O हो जाएगा। यानी कि अगर आपका मित्र एसेलरेटेड motion में है तो जो चिड़िया का एसेलरेशन आपके दोस्त ने प्राप्त किया है, आपको जो एसेलरेशन मिलेगा वो आपके दोस्त द्वारा जो चिड़िया का एसेलरेशन निकाला गया है, बर्ड का एसेलरेशन निकाला गया है, प्लस आपके दोस्त का एसेलरेशन आपके हिसाब से जो है उन दोनों को जोड़कर प्राप्त होगा। This is acceleration transform equation which we have derived from simple mathematics of using differential equation. Now अब एक कंडीशन एज्यूम कर लेते हैं। अगर एक कंडीशन एज्यूम करते हैं कि जो आपका दोस्त है वो आपके रेस्पेक्ट में कोई एसेलरेशन नहीं रखता है, यानी कि आपका दोस्त आपके हिसाब से कोई एसेलरेशन पर नहीं है, वो उसका जो acceleration of your friend with respect to O, या ऐसा कह सकते हैं acceleration of frame O dash with respect to O frame is zero. इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है यदि आपके मित्र का एसेलरेशन आपके रेस्पेक्ट में जीरो है तो या तो वो रेस्ट में है और या फिर यूनिफॉर्म motion में है। तो इसका मतलब आपका फ्रेंड आइदर एट रेस्ट और इन यूनिफॉर्म motion में है। ये एक लॉजिक बन जाता है। ये लॉजिक हमें ये प्रूफ करके देता है कि यदि ऐसी कंडीशन बन जाती है कि ये ए ओ डैश ओ ज़ीरो होता है, यानी कि एक फ्रेम का एसेलरेशन दूसरे फ्रेम के रेस्पेक्ट में जीरो होता है, तो ऐसी कंडीशन में जो पार्टिकल का एसेलरेशन है वो पहले फ्रेम से ऑब्जर्व किया हो, चाहे पार्टिकल का एसेलरेशन दूसरे फ्रेम से ऑब्जर्व किया हो, दोनों फ्रेम में सेम आएगा। और यही हमारी कंडीशन होती है कि यदि कोई पार्टिकल का एसेलरेशन दो फ्रेम के द्वारा एक समान नापा जा रहा है, यानी बराबर आ रहा है, तो इसका मतलब ये है कि दोनों फ्रेम आपस में inertial होते हैं। तो ये मैथमेटिकल डेरिवेशन से हमें पता चल रहा है कि अगर ये कंडीशन ऑबे होगी, ऊपर वाली कंडीशन, तो ये नीचे वाली कंडीशन ऑटोमेटिकली ऑबे होगी। इसका मतलब यदि कोई पार्टिकल का ऑब्जर्वेशन दो पार्ट फ्रेम के द्वारा किया जा रहा है, पहले फ्रेम से वही एसेलरेशन पार्टिकल का निकल रहा है जो दूसरे फ्रेम से निकल रहा है, तो इसका मतलब ये होता है कि acceleration observed by two frames if for the particle is same, then both the frames are inertial frame. अब अगर हम थोड़ा एक स्टेप आगे बढ़ें तो एक कंडीशन आ जाती है कि हम अगर इक्वेशन सिक्स यानी ये जो लॉजिक निकला है, अगर हम इस लॉजिक को थोड़ी देर के लिए भूल जाएं और इक्वेशन फाइव पर टिके रहें कि मान लीजिए कि आपके फ्रेम का एसेल, आपके दोस्त का एसेलरेशन या एक फ्रेम का दूसरे फ्रेम के रेस्पेक्ट में कोई ना कोई एसेलरेशन है, तो ऐसी कंडीशन में इक्वेशन फाइव को एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट कर देते हैं। जब इक्वेशन फाइव को एक बार फिर से डिफ्रेंशिएट करेंगे तो इक्वेशन फाइव का डिफ्रेंशिएशन करके, क्योंकि आपको मालूम है डिफ्रेंशिएट नहीं किया, सॉरी, इक्वेशन फाइव को हमने मल्टीप्लाई किया ए से, एम से, यानी इक्वेशन फाइव को हम मास एम से मल्टीप्लाई कर दें तो इक्वेशन फाइव को मास एम से मल्टीप्लाई करने पर हमें एक इक्वेशन बन जाएगी और ये इक्वेशन होगी M mass into acceleration of particle with respect to O. Same mass को यहाँ मल्टीप्लाई किया, mass of particle into acceleration of O dash O, mass of particle acceleration of frame particle with respect to O dash. इस इक्वेशन में अगर गौर से देखें तो हमने ये जो मास लिया है ये पार्टिकल का लिया है, और पार्टिकल के मास को जब एसेलरेशन से मल्टीप्लाई करते हैं तो उसे फोर्स कहते हैं। ये भी फोर्स कहलाएगा, ये भी फोर्स कहलाएगा। जो पहला टर्म है वो रियल फोर्स कहलाएगा पार्टिकल के ऊपर, क्योंकि वो पहला पार्टिकल पर पहले फ्रेम से जो फोर्स ऑब्जर्व हो रहा है वो है, और जो तीसरी टर्म है वो दूसरे फ्रेम से पार्टिकल पर जो फोर्स ऑब्जर्व हो रही है वो है, किंतु जो बीच का टर्म है यानी सेकंड टर्म जो है, इस टर्म को अगर गौर से देखें तो ये एक ऐसा टर्म है जो एसिलरेशन फ्रेम का है लेकिन मास पार्टिकल का है। तो यही टर्म सूडो फोर्स होता है, जिसको विस्तार पूर्वक हम अलग से एक क्लास में समझाएंगे, तब इन बातों को दोबारा बताएंगे। अभी हम इन्हीं बिंदु पर फोकस करते हैं कि यदि पोजीशन ट्रांसफॉर्म इक्वेशन वन है तो उसको ड्राइव कर दिया, डेरिवेट कर दिया, तो हमको वेलोसिटी ट्रांसफॉर्म इक्वेशन मिल गई। और वेलोसिटी ट्रांसफॉर्म इक्वेशन को अगर हमने एक बार पुनः डेरिवेट कर दिया टाइम के रेस्पेक्ट में, तो हमको एसेलरेशन ट्रांसफॉर्म इक्वेशन मिल गई। और एसेलरेशन ट्रांसफॉर्म इक्वेशन में यदि हम एज्यूम कर लें कि जो सेकंड टर्म है यानी कि एक फ्रेम का एसेलरेशन दूसरे फ्रेम के रेस्पेक्ट में जीरो है, तो हमें ऑटोमेटिकली कंडीशन मिल जा रही है कि ऐसी कंडीशन में जब दो फ्रेम्स का आपस में कोई एसेलरेशन नहीं होता है तो उनके द्वारा पार्टिकल पी का एसेलरेशन पहले फ्रेम के द्वारा वही नापा जाएगा जो दूसरे फ्रेम के नापा द्वारा नापा जाएगा। इस कंडीशन को हम कंडीशन ऑफ inertial फ्रेम कहते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक था कि inertial frame of reference की नेसेसरी और Sufficient Conditions क्या होती है। तो उसी नेसेसरी और Sufficient Conditions पर हम पहुंच गए हैं। अब हमने ये कहा कि यदि ये दो फ्रेम है, पहला फ्रेम ओ, दूसरा फ्रेम ओ डैश, यदि दोनों फ्रेम के लिए एक कंडीशन लगा दी जाए और वो कंडीशन है कि यदि आपस में दोनों फ्रेम के बीच में कोई एसेलरेशन काम नहीं कर रहा है, अर्थात acceleration of O dash with respect to O zero है, तो इसका मतलब ही यही है कि दोनों फ्रेम या तो एट रेस्ट पर हैं या फिर यूनिफॉर्म motion पर हैं, और ऐसी कंडीशन में वो inertial फ्रेम कहलाएंगे। और ये inertial फ्रेम में ऑटोमेटिकली ही ये कंडीशन फॉलो हो जाएगी जिसमें पार्टिकल का एसेलरेशन पहले फ्रेम के द्वारा जो ऑब्जर्व किया गया होगा वही पार्टिकल का एसेलरेशन दूसरे फ्रेम के द्वारा ऑब्जर्व किया गया होगा। तो यदि आपसे कहा जाए what is sufficient condition for inertial frame of reference, तो आप कह सकते हैं कि पहली Sufficient Conditions है कि if two frames are observing an event are non accelerated with respect to each other. If two frames are observing an event but they are non accelerated with respect to each other, then they said to be inertial frame of reference. और दूसरी कंडीशन हम कह सकते हैं कि if two frames are observing motion of a particle और two frames are observing an event P and motion of particle P, but both the frames are observing the same acceleration of the particle, that means both the frames are inertial frame, दोनों फ्रेम inertial फ्रेम कहलाएंगे। Thank you. आज की क्लास में इतना ही पढ़ते हैं, आगे का लेक्चर कल देखते हैं। Thank you.